पाट 9 में हम Elimination method और कुछ pattern का question डिसकस किये थे जो भी question हम discuss कर रहे हम केवल उसका process pattern बता रहे है question एडजेक्ट नहीं है कि उसका answer integer में कुछ आएगा उसका answer solve कीजएगा तो fraction में हैगा बहुत लेंदी लेंदी आजएगा तो पुरा solve नहीं करना है उस type का question अगर कहीं book में है तो वहां से उठाइए और book solve किजिए और book sensor मिलें हम केवल question लिख कैसे ही समझा रहे है तो cross multiplication method हम आगे के वीडियो में discuss करेंगे आज एक next pattern discuss करते जा रहे है और बहुत important pattern है इस pattern से word problem solve करने में सहुलियत मिलेगा उसमें downstream और upstream का question रहता है जो इसी pattern से solve होगा ताइए इसको समझी है तो यहां पर equation आपको दिया हुआ X और Y निकलना है तो 14 14 अलग किजिए गा तो 1 by X प्लस Y होगा यहां से 7 अलग कर लिजिए तो 1 by X minus Y होगा is equal to 9 अब करना क्या है तो 1 by X plus Y है इसको A लेट कर लिजिए और 1 by X minus Y इसको B लेट कर लिजिए तो यह बन जाएगा 14 अब 1 by X plus Y तो 14 A plus 7 B is equal to 9 step बराएगा आप डाइड़े क्लिक रहे है तो इसी तरह यह हो जाएगा माइनस यह 2B हो जाएगा वन हो जाएगा यह equation आपका 3 होगा और यह equation आपका 4 होगा जैसे इसको convert किये नहीं तो 1 by X plus Y ए तो 14 A यहां से 18 है यह 7 B और यहां से 2 B अब इस दोनों equation को हम लोग का target है solve करने के लिए यहां से समझेगा तो आप देखिए यहां से 14 और है कई से थोरा बड़ा दिख रहा है चलिए वाई को target किजिए तो वाई यहां साथ है यहां दो है अब हम लोग कि 28 A प्लस साथ दूनी 14 भी बराबर 9 दूनी 18 इसको साथ से कड़िये तो 21 सत्य 147 बहुत परा हो गया माइनस दूनी 14 भी 27 ए कम साथ हो गया जोरने के लिए बता है तो जोर दीजिए sorry जोरना है ना तो जोरना है तो साहिन तो कुछ है नहीं कट गया तो इसको जोर यह 15 चाहार जोर चाहबा एक साथ 175 ए 18 आसाथ 25 हो जैगा तो यह बराबर हो गया 15 बंटा में 175-25 75 एक बैसा एक भेलू केंटना आया एक बैसाथ एका भाएलू अब क्या बता है कि एका भाएलू पूट करके भी निकालना होगा एका भाएलू कहा पूट करियेगा या तो 3 में या तो 4 में निया असर समझेगा तब पूट a is equal to 1 by 7 in equation 3 और 4 यही दोनों में पूट करिएगा तो हम यहाँ पे 3 लिखे रहा है तो 3 में पूट कर रहा है तो equation 3 क्या है 40 A plus 7 B is equal to 9 यही ना equation 73 यह हम लोग का 1 by 7 आया है तो A के जगह पे 1 by 7 पूट करिये अप्लास 7 B बराबर 9 यहां से कट रिया दू तो प्लास 7 B बराबर 9 टू धर माइनस होगा तो B 1 by 7 आएगा सोड़ी B 1 आयगा तू साथ असाथ बट आसाथ एको एस्टेप बढ़ा निकड़िएगा तो आप हम लोग का A और B निकल गया अब आईए यहां से देखे नाव इधर में पूस्टन नहीं मीटा रहा है आप कहा है किसके बाद कहा लिख रहे है इसको द्यान से समझेगा 7 निकला अच्छा A हम माने थे किसको तो A हम माने थे 1 by X plus Y को तो A का भैलू 1 by X plus Y या 1 by 7 ग्रोस कुना करिया है तो यह हो जाएगा X plus Y is equal to 7 इसको equation 5 माल लिजिया अच्छा B कितना निकला 1 B का भैलू कितना निकला 1? B माने थे किसको? तो B माने थे हम 1 by X minus Y को तो B का भैलू कितना हो गया? B का भैलू 1 by X minus Y यहाँ से क्रोस मल्टिपलाई करिये तो X minus Y बरावर 1 आएगा equation 6 मानी है X minus Y बरावर कितना आ गया? 1 equation 6 मान लिए समझे बात को न? अब equation 5 और 6 को solve करना है अब देखे इसको अभी जरूरत नहीं है अब इसको हटाई है तो देख रहा है equation pattern change करकर के बहुत सारा प्रोसेस अपनाना पर रहा है अब आपका हो गया equation X plus Y बरावर साथ यह equation 5 हो गया और X minus Y बरावर एक इक्वेशन 6 हो गया आप इसी को solve कर लेना एक स्वाई निकल जाएगा इसको एड़ करिए या सब्ट्रेक्ट करिए अड़ कर रहे है अधर से साथ आए आठ तो एक्स बरावर कितना आ रहे है चार अभी एक्स का भैलू कहां पूट करेंगा यह तो वहां से लेंदी होगा यहीं पूट करिया इसका जरूरक पड़ेगा इसको ध्यान से समझेंगा इसको करकर के चेंज करना हाला कि डिरेक्ट भी सॉल्व कर सकते थे कुट कोफिसेंट करके बड़ वैसा सही तरीका नहीं है करने के लिए तो डिरेक्ट अब्सट में करें लेंगे लिए देखिया वीसी पर पैटन का कोश्चन बताते हैं पूरा सुल्व नहीं करने आपको केवल प्रोसेस सीखना है इस तरह का क्वेश्चन कहीं देखियेगा बनाइए यह दिया हुआ है माली जे यह दिया हुआ है समझेंगा केवल कोश्चन को माली जे इसको सुन्व करना जान समझें तो देखिये 2x3y2x3y यहां और दोलों से मिसम्हाइगा तो आप क्या करियेगा समझ लिजे कि वह यहां से 3 को बाहर करिये तक क्या मचेगा यहां से 2 अलग करिए तो 1 बाइ 3x माइनस 2y मचेगा इसको हम लोग क्या लेट कर लेंगे अब इसको क्या लेट कर लेंगे बी तो फाइनल एक्वेशन क्या बनेगा 3a माइनस 2b बराबर 5 अच्छा यहां से लगले बना दीजिए तो 4a प्लस 3b बराबर 6 तो यह हम लोग यह 2 में पोहुच वह आभी दोनों इक्वेशन से क्या करेंगे ए और भी निखालेंगे ना ठीक है अधिक है थोरा दर के लिए कि यह और भी निकाल लिए थोडिकले मंनी जी कि यह कुछ भी निगाल यह रहोड़र शोट टेक्श प्लस थ्री गढ़िये यह आपका ओर इजिनल पुष्ट्टन हे ईए आपका और ईजनल इकवेशन आए आएगा एक रोटीन पांच तो ए मान लिजे कुछ आएगा तो एका भैलू इसी को नमाने थे यहां से यह ओरीजिनल एक्वेशन आए बी मान लिजे भी कुछ आया होगा वान बैसे में वान लेड़ा है इस तरह का कोश्चा क्यों पैटर्र रब समझे ना बी वान बैसेवन तो बी किसको माने थे तो वन बाइ थी एक्स माइनस टू आई को आई एक्वेशन तो आपको मिलेगा भायंकड भायंकड बट वहां करना क्या है आपको उसको आपको सिंपल वे में चेंज कर लेना है कि अग्या है और भी बहुत सारा पैटर्न का प्वेशचन है इस तरह से हो गया एक पैटर्न का ऑप्वेश्चन का उन्हार पश्चन बूर्ड पर लिखा हुआ ऊचल दोनवा इस पैटरन्ग और साथ हो गया और यहां जो वाइन के साथ है यहां एक्स के साथ हूं अगर इसको जाएगा तो इसको सट से गुना करिया इसको ती अत्र से गुना करिया तो कड़िये पांचों महीना में हो जाएगा पैटार में इसको सुलू करने का तरीका समझे है इक्वेशन दिया है एक अधू माल लिजेगा चलिए सलूसन यहां से सुलू कर देती है इस तरह के क्वेश्चन दे जब कॉफिसेंट अदला बदली रहे है तो एक बार जोरना है और एक बार घटाना है जब भी कोफिसेंट एक्स्चेंज रहेगा साइन यहां दोनों प्लस है प्लस माइनस माइनस प्लस साइन कुछ भी रहे है आप कोफिसेंट देखिए कि अधला बदली है तो आप एक बार जोरिए दोनों को काट करिए जोरिए तो पहले जोरते हैं लिखे है, on adding equation 1 and 2, तो यह दोनों equation को हम add करने जा रहे हैं, ध्यान से समझेगा बात को, दोनों equation को हम add करने जा रहे हैं, तो जोड़िये, 7-10, 140x, यहां से आपका 140y यहां से आजाएगा 700, देखी, 140 common करिये, हैं, यही बराबर हो जाएगा 700, यह इससे कट जाएगा ना, 5 बार में कट जाएगा, तो दोनों एक्वेशन को जोड़ दिये तो एक्स प्लस वाई कित्रा निकला पाच इसको माल लिए एक बार घटाई है एक बार जोर लिए ना अब एक बार क्या करना है घटाना है यहां खत्म हुआ उसके बाद अप लिखें आप लोग नीचे आप लिखते जाए अब यहां घटाई है लिखें अगें और सब्ट्रेक्टिंग टूफर लिखें वान को 73 एक्स प्लस 67 वाई इस इक्वाल टू 410 आइसको लिखें है सरसट एक्स प्लस 73 वाई इस इक्वाल टू 290 का बता है इसको अबरी घटाने के लिए ना तो घटाई है तो तीहत्तर में से शरसट गटाई है चो एक्स आई उल्टा गटाईएगा तो माइनस चो आई और यहां से गटाई है तो 120 चो कॉमन करिये तो एक्स माइनस वाई बराबर 120 चो इक्वेशन चार समझे बात को तो यह इत्तरा का पैटर्न का समय को गज़ाएंट है कrows एक प्रता आप गश्चन के वार थिए एक सब्सक्राइब गज़ेंगा ओ जिए जौ़ inscription आप इसको सुखर करना कुछ रही को पते समय मिल नीठीज हमौन जरूरी भूर तो च भाने के रहा है बट उस तरह के पैटरन के वेस्टन को एक बावार कीजिए एक बर सब्ट्रेट कीजिए एसा घरने से आपको दू गया है तो अलों से लीग सब्सक्रारब चोटा एक्स निकल गया यहां इसको जोड़े घटाएंगे तो घटाएंगे तो य एक्स चैंसिल होगा य निकलेगा फिर फूट करेंगे एक्स जो निकला 15 वता दू पूट court kpc कारी गातों में इक वेसल नहें करना में इक विसले पूट करें आए थो बहुत लिदी हो जाएगा अब इस पूट कर रहा है किन्रज देखें हम पूट कर रहा है एक्स प्लस्ता साइफ दीया हुए कि एक साय कितना तो 25 बटा दू एक्स का बैलू अब प्लस वाई बरावर पांच वाई बजाएगा आपका पांच माइनस पचीस बटा दू एल्सीम लिए पांच दू निदस माइनस 15 बटा दू तो यही ऐसर होगी है तो इस तरह के क्वेश्चन को करने का यही तरीका है इमि आज पार्ट 10 में भी कुछ डिसकस किया है हलाकि सब एक जाम में आता नहीं है बात समझ लिजे लेकिन सुल्व करने का तरीका मालूम होना चाहिए हम बता दिया है इक जाम में या तो यहां से वर्ड प्रोब्लेम आएगा आ नहीं तो फिर ग्राफ बनाने के लिए आएगा नहीं तो फिर क्लास मैंटिप्लिकेशन मेंथंस यहां देखां मेक्सिमम मैं यही चांस रहता है अलाकि सब्सेटचिूटिओषैन हुगंशन Сब्सेटकी Loren मन से लिए थे चलते फाइनली कोई solve नहीं हो रहा था उसी टाइम का question आप book बगाड़ा सहीं कहीं से उठाइए उसको solve किजिए और book से answer मिला ये बिल्कूल बनेगा तो part 11 में हम लोग cross multiplication method के साथ मिलेंगे ठीक है thank you hello class 10 तो आईए आज के वीडियो में part 11 linear equation का discuss करते हैं इसमें हम लोग cross multiplication method पढ़ेंगे पिछले वीडियो में elimination method, substitution method और comparing method बता चुके थे हैं देखे question लिखा हुआ है 3x minus 2y is equal to 13 और 5x plus 2y is equal to 11 तो इस method में थोरा सो साधानी रखना है cross multiplication method यूज करते समय आपको confirm हो लेना है पहले कि equation standard form में है की नहीं सबसे पहले equation को आपको standard form में लिखना है standard form का महनने का मतलब कि right side में 0 और constant और left side में इसको इधर कर लेना है तो देखिये ध्यांसर तो solution इसका हम सुरू करते हैं तो सबसे पहले equation का ज्या हुआ है 3x minus 2y 13 को इधर ले आए तो minus 13 is equal to 0 इसको equation 1 लेट किजिए second equation 5x plus 2y minus 11 is equal to 0 यह second equation है cross multiplication में सबसे पहले equation अगर standard form में नहीं है तो आपको उसको standard form में लिखना है मतलब left side में सारे टर उड़ाएंगे और right side में 0 राएगा सबसे पहला cross multiplication method में यह बात द्यां डखना है ठीक है उसके बात देखिया रेखे बॉक वगेड़ा में बहुत सारा طریक्क आ है अलग-अलग तरीके से बनाए जाता है सबसे जो आसानी से इजrickily समाझता है उसको देहए अब बताये थे आपको यह आपका a1 हो गया A1 हो गया 3 यह वाला B1 होता है तो B1 हो गया minus 2 और constant हो गया C1 1 का मतलब कि सब first equation का टिनोसन हो गया इसी तरह second equation में आई है A2 तो A2 यहाँ पे 5 है 5 हो गया B2 Y का coefficient और C2 constant term minus 11 समझे क्या किया है cross multiplication method में सबसे पहली equation को standard form में लिख लिजिए उसके बाद A1 B1 C1 A2 B2 C2 यह सबको लिख लिजिए हैना इसे mistake नहीं होगा उसके बाद देखिया क्या करना है X by X by लिखना है और यहाँ पे आपको लिखना है B1 B2 C1 C2 आई कोल का साइन यहाँ देजिए फिर यहाँ Y लिखिया है C1 C2 A1 A2 फिर इकोल का साइन देजिए 1Y A1 A2 B1 B2 फिर सद्धाल से देखिया X के निचे किसको लिखना है तो B1 B2 C1 C2 Y के निचे तो C1 C2 A1 A2 1 के निचे A1 A2 B1 B2 इकोल का साइन देजिए इस तरह से शुरूर करेंगा ठीक है अब देखिया आई कोल का साइन यहाँ उपर नहीं बीच में देना है इस तरह से तो देखिया अब लिखिया X Y B1 B2 तो देखिया B1 B2 माइनस 2 और 2 है माइनस 2 और 2 है C1 C2 तो माइनस 13 और माइनस 11 है माइनस 13 माइनस 11 इकोल का साइन देजिए फिर देखिया Y Y C1 C2 तो माइनस 13 माइनस 11 माइनस 13 माइनस 11 A1 A2 तो 3 और 5 इस इकोल तो 1 by A1 A2 3 5 B1 B2 minus 2 और 2 समझे सबसे पहले ना कैसे करना है कट रहा है साथ तो इसको हम थोरा सा डाउन कर देता है दीख गया होगा है ना थोरा सा इसको एडजस्ट करते हैं दीख रहा होगा समझे ना क्या करना है सबसे पहले एकस के नीचे B1 B2 C1 C2 Y के नीचे C1 C2 A1 A2 1 के नीचे A1 A2 B1 B2 फिर वहलू भर दिया है यहाँ पर B1 B2 तो माइनस 2 तू यहाँ से वहलू देखके और उसके एकोर्डिंग हम लोग उसको एडजस्ट कर दिया ठीक है इसके बाद देख दिया अगला स्टर अब ये इसको ऐसे कहां से लिखे ये कहां से आया इसको जानने का नहीं जरू होता है इसके लिए 11 क्लास में मैट्रिक्स एंडिटर्मीनांट एक चेप्टर होता है वहां से यह आया है हलाकि एक और असान मेतर है उसको बताएंगे समाझ बाएगा इसका एक तरीका जो समझाएंगे लेकिन उसमें छोड़ा समय लगेगा हलाकि इसका डिटर्मीनांट से आता है जो कि हमनों को परना है नहीं तो फिलाल इसको याद रखिएगा ठीक है ना इसके बाद देखिए इस स्टेप के बाद इसके बाद क्रोस मल्टिप्लाई किया जाता है यह एरोम के बल साइन लगा रहा है समझने के लिए मल्टिप्लाई किजिए माइनस टू और माइनस इलेवन तो माइनस टू और माइनस इलेवन प्लस ट्वेंटीटू होगा प्लस 22 आई इसको मल्टिप्लाई किजिए माइनस 13 और 2 तो माइनस 26 होगा और बीच में आपको माइनस करना है ध्यान दिजिए गया हैं पे चुला साईनों निस्टेक बता है पहले आप इसको मल्टिप्लाई कर लिए फिर माइनस लिखना है अब फिर इसको मल्टिप्लाई करना है अगला स्टेंपाई है मल्टिप्लाई कीजिए इसको तो माइनस 13 और 5 माइनस 65 माइनस 65 और फिर माइनस लिखिया है अब तब फिर गुना किजिए माइनस 11 और 3 सबजएगा बात कुर ध्याण से is equal to 1 by कि पाइले इधर से multiply कर लिया अजो ध्यान रखना इधर से start कर ना इधर से उर्टा वो जाएगा है। इधर से multiply किया है फिर बीच में minus LK A अब फिर इधर से multiply कीजिए फिर multiply किया है फिर minus लिकिए आफ फिर इधर से multiply किजिए यह एरो के वाल समझने के लिए दिये तेरो देने करना जरूते हैं तीन में दूसरे कुना किजिए तो तीन दूनी छाओ अब बीच में माइनस लिखे अफिर कुना करें पाच माइनस दू तो माइनस 10 समाझ गाना किस तरह से मल्टिप्लाई करना है नीचे से ठीक अब अगला स्टेट कहिए क्रोस मल्टिप्लिकेशन से कभी कभी स्पेशल क्वेश्चन देता है जू या तीन नूमर अब यहाँ है 22 अब माइनस अ माइनस प्लस हो जाएगा 26 इसमें हो जाएगा y उपान माइनस 65 और माइनस माइनस प्लस 33 यहाँ से 1 बाई 6 और माइनस माइनस प्लस 10 हो जाएगा ठीक है इदा बिल्कुल इसी तरह स्टेप वाइच करना है इसको एड़ किजिए है 48 इसको एड़ किजिए है तो माइनस में आएगा आईस में से घटा दीजिए 32 हाई जाएगा 1 by 60 अब देखिए यह 3 वह बराबर घटका हुआ है यह बराबर है इस भी बराबर है इसको अब कि जिए कि हैं 10 एक्वेल है इसका बदधे स्वेरी को आए यह दोनों भी को आए और यह दोनों भी कोई अधुको n 48 इसको और इसके साथ ले लिजिए 1 by 16 इक्वल करिये इसको cross multiply तो 16x is equal to 48 तो यहां से x is equal to 3 चलाएगा cut कर लिजिएगा नीचे ले जाके तो यह दोनों को equal किये अब यह दोनों को equal किजिए y by minus 32 is equal to 1 by 16 नहीं तो यह दोनों को कर सकते हैं चुकि एक तो मालूम चलिए गया अब यहां से भी cross multiply किजिए 16y is equal to minus 32 y is equal to minus 2 आइसको ले जाके नीचे step बरहां के cut कर लिजिए तो यहां तक पहुंचने के बाद एक बाद इसको इकवेट किजिए और एक बाद इसको इकवेट किजिए तो एक्स और वाइन कर लिए तो यहीं cross multiplication method है तो इसमें करना क्या है सबसे पहले equation को standard form में लिखिए right side 0 कर लिजिए a1 a2 b1 b2 c1 c2 एक जगा पहले ट्रिबूलेट कर लिजिये और वहां साइन में देखिएगा साइन में वहां मिस्ट्रेक बता है पहला सा अजनी उसके बाद फर्मूला क्देंगेदेगा क्ट यहीए cross multiplication methen एक क्वेस्टन और टिस्कस करते हैं है ना देखिए अगला क्वेस्टन एक क्वेस्टन है 3x-2y is equal to 5 3x-2y is equal to 5 तो 7x plus y is equal to 6 तो सॉलूसन इसका करना है तो सबसे पहले स्टेंडर फॉर्म में लिखिए तो 3x-2y is equal to 0, सेकेंड एक्वेस्टन है 7x plus y minus 6 is equal to 0 इसके बाद a1, a1 हो गया आपका 3, b1, b1 हो गया minus 2, c1, c1 हो गया minus 5 तो इतो बता दिये तो देखिए बहुत लोग इसको ऐसे भी करता है एक्वेस्टन को एस्टेंडर फॉर्म में लिख लिए न, उसके बाद x के नीचे तो x के नीचे लिखने के लिए x को ठक लिए जाता है और कोफिसेंट लिखते है, minus 2 और 1 minus 2 और 1, और फिर constant minus 5 और minus 6 y तो y के लिए y को ठक लिए और यहां से सुरू के लिए minus 5 minus 6 और फिर यह coefficient 3 और 7 उसके बाद 1 by तो 1 के लिए constant अट आई है, तो यहां से 3, 7 और यह minus 2 और 1 तो देखिए बात वही है, minus 2 और 1 क्या है, b1, b2 minus 5 और 6, c1, c2 तो डाइरेक्ट नब इठाई है, आप एक बार फर्मूला लिख लिए, x, y, b1, b2, c1, c2, c1, c2, a1, a2, a1, a2, b1, b2 आउसके बाद भैलू कीजिए, भी यहां से multiply कीजिए ठीका ना, कहीं कहीं एक तरीका और भी लेगा, उसमें confuse नहीं होना है इसमें y वाला में देखिए, बता रहा है, इसको कर लिजिएगा, खुद से कर लिजिएगा, इसमें कुछ है नहीं y वाला में देखिए क्या है, कहीं कहीं बुक में minus y लिखा रहेगा, तो हम बताए था ना, कि y के नीचे क्या होता है, c1, c2, a1, a2 हम बताए थे, तो कहीं कहीं आप देखिएगा, कि y के साथ minus है, तो जब minus होगा ना, तो a1, a2 आगे लिख दिया जाता है, c1, c2 पीछे लिख दिया जाता है, अब इसका कारण समझी है, जैसे यहां से आईएगा, तो multiply कीजिए, तो पहले क्या होगा, c1, a2, अत्ताम होगा, c2, a1, होगा ठीक, अब देखिया, minus common करिया, तो minus common करियेगा, तो यह वाला plus में बन जाएगा, और यह वाला minus चल जाएगा, और यह minus उपर कर लिजिए, तो c2, a1, minus c1, a2, अच्छा, यहां से इसको सल्व किजिए, तो a1, c2, c2, a1, c2, a1, minus a2, c1, c1, a2, जैकि यह दोनों एक ही c2, a1, और c1, a2, तो उपर minus है, तो यहां मैनस है, तो अगर यहां y के साथ कहीं कहीं minus लिखा भी लेगा, तो आपको यह वाला इधर भी लेगा, और यह वाला इधर रहेगा, चूकि और चेंज करने से sign change होता है, तो confuse नहीं करना है, y के साथ अगर minus लेजिएगा, तो आग से कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा, बुक वगएड़े में देखिएगा, इधर हुदर कैसे बनाया हुआ है, तो confuse कर देएगा, जैसे हम बता है, बिल्कुल वैसा ही है प्रोच है, वैसे बनाई है, ठीक है न, अब देखिए, पिसके पिछले वाले पार्ट में हम लोग कुछ उसके टाइप डिसकस कर रहा है, तो उसमें करीब करी सब टाइप हम डिसकस कर दिये थे, बहुत है लेकिन जो हम लोग को जानना है, हलाको सब इक्जाम में नहीं आता है, फिर भी हम डिसकस कर दिये थे, देखिए, क्रोस मल्टिप्लिकेशन कहीं, एक और क्वेस्चन लेते है, अलफाबेटकल लेटर आएगा, AX, BY, MX, U, B, S, अब रहेगा, तो इसको क्रोस मल्टिप्लिकेशन मेथर से सुल्व करना है, तो देखिए, इसको आई हम सुल्व करना है, तो बताये थे ना कि सबसे पहले इसको स्टेंडर फॉर्म में लिखी है, तो यह AX plus BY, देखिए है, A minus B, A इधर आएगा, तो minus A plus B is equal to 0, second equation हो रहेगा, BX minus AY minus A minus B is equal to 0, इसको पहले, एक बार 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 मोलता है कि कैनल को सब्सक्राइब किजिए, और बेल आइकन को दवाई है, अब वीडियो को share किजिए, भ्यूच रहता है, लेकिन लाइक नहीं रहता है, कुछ कमेंट भी नहीं रहता है, कमेंट भी किजिए, और माइत है केवल समाजने से नहीं होगा, कि वीडियो सिनेमा की तरह देख रहा है, पलंग पे पसर गए, वीडियो देख रहा है, तो ऐसे कुछ नहीं होगा, जब तक हाथ नहीं चलेगा, कुपी पे, कुछ नहीं होगा, कि माइत क समझने से नहीं होगा इसके लिए आपको हाथ चलाना होगा तो बाइट के आराम से आप कोपी पिन ले के और खुद से करने का प्रेस किजिए साथ-साथ वीडियो को रोख के समझे ना चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और सेर भी किजिएगा कमेंट भी करना है तो देखि तो A2 होगया B B2 तो B2 होगया माइनस A और C2 तो C2 वे पुरा ओगया माइनस A माइनस B तो बतायते है कि X के निचे होता ये V1, V2, C1, C2 y के निचे c1 c2 a1 a2 यह यहाँ माइनस कड़ियेगा तो यह इधर और यह इधर होगा और 1 के निचे a1 a2 b1 b2 a1 a2 b1 b2 चलिए भाइलूपार आज़ा b1 b2 तब b नहीं कौमा इपकेगा तब b माइनस a c1 c2 तो माइनस a प्लस b ब्रैकेट अटा दिया आई माइनस a माइनस b कोई दिकत नहीं है y के निचे c1 c2 तो माइनस a प्लस b माइनस a माइनस b a1 a2 a और b हो जाएगा और 1 के निचे a1 a2 तो a और b होगा और b1 b2 तो b और माइनस a होगा समझ गया ना थोड़ा छोटा छोटा लिखा गया है इसको देखिएगा मैनेज करिएगा इसके बाद देखिए उपर से इरेज कर दता है अब अगला स्टेप देखिए दे हमसे अगला स्टेप पर बुना कीजिए b में माइनस ऐसे तो पहले इसको ऐसे लिख लेते हैं अपिर माइनस अपिर इसमें मल्टिप्लाइ करना है तो देखिए इसमें मिस्टेक कहां होगा इस तरह के question में जैना mistake का chance रहता है तो minus A है तो minus A into minus A plus bracket use केजे न bracket जितना हो सके UGE केजे काही mistake नहीं होगा यह мultiply किजे तो B में इससे multiply करना है तो little is S है फिर बीच में minus तो फिर इसको multiply करना है तो A into minus A minus यहाँ multiply किजे किया मैं मैंनास ता मैनस अस्क्वार और B मैं यह माईनस माईनस प्लस ऐसे स्कृरे प्लस अब से अब निचे माईनस एस्क्वार माईनस कर साइगा मैंस a square plus a b तो यह भी a b cut जाएबा y के नीचे यहां से b a b cut गया तो यह आपका बच गया b square plus a square यह a square plus b square बात सेम है 1 by minus a square minus b square उसके बाद बताते हैं कि इसको और इसको equate किजिए तो देखिए यहाँ x के नीचे है minus a square minus b square minus b square minus a square तो उल्टा लिखे ना क्या दिखा था यहां से उसको लिए लिजिए 1 के नीचे माइनस A स्कार माइनस B स्कार तो क्रोस मल्टिप्लाइ करिएगा उससे अच्छा है कि नीचे-nीचे काटी है फिर इसको इक्वेट किजिए तो Y के नीचे A स्कार प्लस B स्कार यहां से 1 बाई माइनस A स्कार माइनस B स्कार तो इस तरह का भी क्वेश्चन क्रोस मल्टिप्लिकेशन में रहता है जिसमें आपका कोफिसेंट जो होगा वो नुमेरिकल नहों के ए, B, A में ये सब रहेगा अलफावेटकल लेटर रहेगा तो कुछ नहीं है इसमें सावधानी केवर रखना है इसमें साइन बहुत मिस्टेक हता है जम्यांगbre 0 सवधानी रखिएगा तो पार्ट 11 में हम आज क्रोस मल्टिप्लिकेशन मेथड डिसकस किये उसको लिखने का तरीका भी बहुत तरह अलग-अलग है जैसे आपको असाल लगे लिखिए और कोस्चन को स्वल्ब कीजिए बुक वगरा है, NCRT में भी क्रोस मल्टिप्लिकेशन मेथड है अधर कोई हेल्ब बुक है तो उससे आप लोग स्वल्ब कीजिए और प्रेक्टिस कीजिए केवल महित का वीडियो सिनेमा की तरह देखने से पसर के नहीं होगा जब तक कोपी कलम साथ नहीं रखिएगा, खुद से नहीं कोशिस करिएगा तो अब तक कुछ नहीं समझ में आएगा देखिएगा उससे में समझ में आएगा लेकिन जब एक्जाम में या कोश्चन बनाने के लिए कोई दे देगा ना तो हाथे नहीं चलेगा प्रेक्टिस नहीं है तो मैं प्रेक्टिस करना पड़ेगा आपको समझने से होगा नहीं ठीक है ना तो अब पार्ट बारह में अब हम लोग और डिसकस करेंगे इसी में अगला टॉप इसी में मतलब आगे का चीज जो भी है तो पार्ट 11 में इतना ही रखते हैं और वीडियो को आप लोग सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए चैनल सब्सक्राइब कीजिए और इसको मतलब की सेर भी करिए इधर उधर दोस्त में फ्रेंड में सब्सक्राइबर बढ़ाईए जितना जल्दी सब्सक्राइबर ज्यादा हो जाएगा यूटूब से response हम लोग अच्छा मिलेगा तो हम लोग भी वीडियो लंबा-लंबा यहां से बलाएंगे तो कोई processing करने में हम लोग को जादे दिक्कत होगा नहीं अब यह subscriber बहुत कम है तो subscriber बढ़ाईए आप भीज करिए लाइक करिए और comment भी करिए comment भी कुछ नहीं कोई करता है negative positive जो भी हो कोई जो भी response हो उसको comment करना है बार बार हम कहते है हर वीडियो में कहेंगे आप लोग करना होगा है ना लाइक करिएगा तब लोग हम लोग को भी अच्छा लगेगा ठीका आप पार्ट बाढ़ा में मिलते हैं